हेलो स्टुडेंट्स आज की इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं क्लास एक मैस चैप्र नम्मर 9 एक्सराइस 9.3 का कोशिन नम्मर 5 कोशिन नम्मर 5 से पहले प्रिविएस वीडियो में आपको सारे कोशिन्स करा चुके हों तो एक बार प्लीज आप उसको ज़रूर चेक करें तो चलिए स्टार्ट करते हम कोशिन नम्मर 5 कोशिन नम्मर 5 का एक पार्ट है एड करना है आपको इन सारी डिजिट्स को क्या करना है ये सारे जो expressions दीए हैं, उनको सबको add करना है, इसमें देखो, यहाँ पर monomial है, और यहाँ पर हमारा क्या है, दो terms है, यहाँ पर एक और दो terms है, तो हमें इस जो एक term है, इससे हमें इसको क्या करना पड़ेगा, इसको solve करना पड़ेगा, पहले bracket close करेंगे, और bracket close करने के बाद इसको solve करेंगे, ठीके? то चलिए पहले first step करते है हम bracket को solve करते हैं, तो सबसे पहले क्या होगा? इस P की multiply मैं किस में करूंगी? यहां पर किसमे, P में, और उसके बाद इसी P की multiply किसमे करेंगी हम Q में, ठीके? और इस bracket को solve करेंगे, तो सबसे पहले P की multiply P में किया तो कितना हो गया P स्केर ठीक है next इसी P की मल्टिप्लाई क्यों में करें तो इससे पहले क्या आ गया minus और ये क्या हो गया P क्यों ठीक है अगली bracket solve करेंगे अगली bracket solve करने के लिए हमने क्या करना है क्यों की multiply पहले क्यों से करनी है तो ये क्या आ जाएगा आपका Q2 उसके बाद इस Q के multiply किसे करनी है R से करनी है तो minus लगा के क्यो R ठीक है next bracket solve करनी है next bracket में क्या है हमारे पास R की multiply R से करेंगी तो क्या आगया R square R की multiply P से करेंगे तो पहले minus है तो पहले minus लिख दे फिर उसके बाद क्या हो गया R P अब हम question को solve करेंगे question दिया हुआ है add तो जहां भी आपके comma and लिखा हुआ है यहाँ पर हमने कौन सा sign लगा देना है plus का sign लगा देना है तो चलिए करते P square minus P Q यहाँ पर comma है तो यहाँ पर मैंने क्या लगा देना है plus यहाँ पर Q square minus Q R and है इसलिए plus क्यों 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 क्या कर रहे है add कर रहे है ठीक है उसके बाद R square minus R P अब क्या करते हैं हम like terms को इकठा करते हैं like terms में सबसे पहले हमारे पास P square है है कही P square नहीं है तो मैंने P square ऐसे ही लिख दिया ऐसे P square लिख दिया आगे अगर हम देखते हैं यहाँ पर P क्यों minus P क्यों देखो P क्यों है कहीं नहीं है P क्यों तो इसको भी ऐसे लिख दिया उसके बाद हम देखते हैं क्यों square क्यों square है कहीं पर नहीं है ऐसे लिख दिया उसके बाद हम देखते हैं क्यो और है कहीं क्यो और नहीं है उसके बाद R square देखते हैं कहीं नहीं है R P कहीं नहीं है तो miss अब इसका solution क्या हो गया यही हो गया यह हमारा डर यह हमारा हो गया answer clear चलिए next करें B part B part में क्या है आपको same as it is सबसे पहले हमें क्या solve करना है bracket solve करनी है ठीक है तो पहले bracket solve करते हैं 2x की multiply हम किस में करेंगे z में करेंगे और उसके बाद फिर x में करेंगे और फिर उसके बाद y में करेंगे मिल्स समझाए आपको कैसे करना है सबसे पहले 2x की multiply मैंने z में कर देनी है उसके बाद फिर easy 2x की multiply x में करनी है और फिर easy 2x की multiply y में करनी है ठीके तो चलिए start करते हैं सबसे पहले हम क्या करेंगे 2x की multiply z में तो क्या आ जाएगा यहाँ पर 2x z ठीके उसके बाद minus अब 2x की multiply हमने किस में करनी है x में तो x x क्या हो जाएगा आपका x square ठीके तो यहाँ पर क्या जाएगा 2x square उसके बाद फिर minus का sign 2x की multiply किस में करनी है y में तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे यहाँ लिखेंगे 2xy क्योंकि variable और तो कोई नहीं सब different है उसके बाद चलो आगे की bracket खोलते ही आगे की bracket के लिए हम क्या करेंगे 2y की multiply z में तो क्या आ जाएगा 2y z 2y की multiply y में करेंगे तो क्या हो गया 2y square उसके बाद 2y की multiply हमने x में किया तो 2xy ठीके जहाँ पर variable 2 हो जाते हैं यहाँ पर y था यहाँ पर भी y था तो हमने y square कर दिया था otherwise वैसे ही लिख देना है clear सभी को next करते हैं आगे अब अगली step हमारी क्या है कि and हताना है comment हताने है और उसमें क्या लगा देना है plus का sign लगा देना है ठीके तो चलिए लगाते हैं 2xz माइनस 2x square माइनस 2xy यहाँ पर हमने plus का sign लगाना है 2yz माइनस 2y square माइनस 2xy अब अगली step बताओ जल्दे से क्या है अगली step है हमें like term से कठी करनी है तो सबसे पहले मेरे पास है 2xz तो देखो xz है कहीं है नहीं दिख रहा मुझे तो xz कहीं नहीं है आगे मेरे पास से 2x square है कहीं नहीं दिख रहा आगे अगर हम देखें तो प्लस 2YZ देखो कहीं है 2YZ नहीं है ठीक है आप नीचे लाइन खीषते रहे ना फिर आपको प्रॉब्लम नहीं है 2YZ देखो 2YZ है नहीं है तो ऐसे ही लिख दिया अब आगे क्या बचा है माइनस 2Y स्केर है कहीं नहीं है देखो सारी स्टैप्स गिनल हो गई ना 1,2,3,4,5,6 1,2,3,4,5,6 चलिए अब like को हम कवर करते हैं like terms को like terms कोंसी है यह है तो माइनस माइनस क्या हो जाता है प्लस और 2,2 क्या हो गया 4 और बड़ी डिजिट का साइन तो सबसे पहले as it is इसको ऐसे ही उतार दिया आगे 2X स्क्वेर अब यह minus minus प्लस हो गया था तो यहाँ पर 4XY और डिजिट का साइन माइनस आगे कोई भी term से like नहीं है इसलिए इनको as it is ऐसे ही उतार देना है यह हो गया हमारा answer ठीक है प्रिविएस वीडियो में मैंने आपको इसके दो तरीके समझाए हुए तो अभी इस वीडियो में मैंने आपको इस तरीके से solution बता है next वीडियो में मैं आपको उसी तरीके से अगले question मतलब same easy question का अगले तरीके से solution बता दूँगी ठीक है तो आगे करें हम next question है हमारा part c ठीक है आप इस तरीके से करोगे तब भी आपके marks नहीं कटेंगे और वो उस तरीके से करोगे तब भी कोई problem नहीं जो आपको easy लगे ना आपने वो method करना है ठीक है next आगे हमारा subtract subtract करना है from में से तो सबसे पहले हम क्या करते हैं bracket solve करते हैं ठीक है same as it is ऐसे ही 4L की इसमें करेंगे फिर 4L की 3M में करेंगे और फिर 4L की 2L में करेंगे ठीक है समझ आगी बार तो चलिए bracket को solve करते हैं bracket को हम जो है form में जिस तरीके से हम रखते हैं रखके भी solve कर सकते हैं कैसे solve करेंगे देखो सबसे पहले हमारे पास क्या आ गया 3L को L से multiply किया तो क्या आ गया 3L square हो गया फिर 3L की multiply किसमें करना है 4 में तो 4 3 जल्दी बोलो 12 उसके बाद M और L है तो L M लिख देंगे ठीक है उसके बाद plus का sign 3 की multiply 5 से 5 3 जल्दी फिफ्टीन और N है और L है तो L N ठीक है नेक्स्ट आगे क्या आ गया from from के बाद हमारे पास है 4L की multiply हमने किसमे करनी है 10 N में तो ये क्या हो जाएगा 40 L और N उसके बाद minus का sign 4L की multiply किसमे करनी है 3 में 4 3 जल्दी जल्दी उसके बाद कौन सा sign आ गया हमारे पास plus का sign और उसके बाद हमारे पास क्या है 4L की multiply 2L में 4 2 जल्दी एट ठीक है और L 2 हो गए तो इसलिए L square ठीक है clear चले अब क्या करना है हमने अब subtract करना है इसलिए from वाली जो digit उसको पहले लिखने है और दूसरी digit को बाद में लिखना है तो ये वाली digit हम पहले लिखेंगे क्या है हमारे पास 40LN माइनस 12LM प्लस 8L square ठीक है subtract करना है तो माइनस का sign ब्रैकेट लगा के पहली वाली digit 3L square माइनस 12LM प्लस 15LN ठीक है इतना clear हुआ अब क्या करना है हमें अब हमें इसकी ब्रैकेट खोलनी है किसे माइनस से और माइनस से ब्रैकेट खोलते हैं तो सारे sign change चलिए sign change करें 40LN माइनस 12LM प्लस 8L square यहां तक तो सेम हो गया इस माइनस से हमने ब्रैकेट खोलना है तो माइनस 3L square यहां माइनस था तो प्लस 12LM यहां प्लस है तो माइनस 15LN अब क्या करना है like term से कठी करनी है चलो करते है 40LN देखो LN है कहीं 40LN है बिल्कुल यहां पर माइनस 15LN अगली LN माइनस 12LM देखो कहीं है LN यह रहा प्लस का 12LM आगे देखो क्या है 8L square प्लस 8L square है कहीं बिल्कुल है माइनस 3L square हो गई सारे steps एक बार देख लेते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 clear है चलो अब इसको solve करते हैं यह प्लस का यह माइनस का प्लस माइनस माइनस 40 में से हमने 15 को क्या कर देना है माइनस कर देना है और बड़ी डिजिट का साइन तो 40 में से 15 को माइनस किया तो करो कितना आ गया 10 यह माइनस हो गया ठीक है 5 तो कितना आ गया 25 ठीक है 25LN आगे देखो यह डिजिट ठीक है यहाँ पर 12 L M है ठीक है और यहाँ पर क्या है यहाँ पर भी 12 था यहाँ पर 12 ठीक है यह दोनों क्या हो गए same sign cancel ठीक है अब क्या बचा हमारे पास L square बचा हुआ है ठीक है और यह plus का यह minus का plus minus minus 3 में से अगर 8 में से 3 को minus करो कितना आ गया 5 बड़ी digit हमारी किसमें है plus में तो म क्या हो गया हमारा answer question number 5 का D same ऐसे ही इसको भी करना है आपको क्या करना है तो subtract करने के लिए सबसे पहले क्या करना है सबसे पहले bracket को solve करना है ठीक है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले bracket को solve कर लेंगे तो bracket solve करने का हमें पता है क्या करना है पहले 3A की multiply A में करेंगे फिर 3A की multiply B में करेंगे ठीक है तो चलिए करते हैं सबसे पहले 3A की multiply A में किया तो क्या हो गया 3A square फिर 3A की multiply B में किया तो क्या हो गया आ गया 3AB फिर plus 3A की multiply C में किया 3AC उसके बाद देखो ये bracket तो हमारी close हो गई अगली bracket को close करना है ठीक है अब minus 2B से इस bracket को close करना है एक चीज़ बच्चे ध्यान रखना है जब भी आपके bracket के बाहर minus होना तो हमेशा bracket के अंदर के सारे sign क्या होते हैं change हो जाते है ठीक है तो सबसे पहले हमारे पास minus 2B है ठीक है तो first plus का था तो यहां मैंने क्या कर दिया minus 2AB उसके बाद minus 2B की minus B में किया तो सबसे पहले minus minus हो गया plus ठीक है sign change हो गया उसके बाद B और B क्या हो गया 2B square उसके बाद यहां पे plus है तो यह क्या हो गया minus 2B की multiply C से किया तो क्या आगया 2B C ठीक है आगे from 4C की multiply किसे करनी है minus A से तो क्या आजाएगा minus 4AC फिर 4C की multiply किसे करनी है B से तो हम क्या करेंगे यहां पर plus 4BC उसके बाद क्या आजाएगा 4C की multiply C में करेंगे तो 4C square ठीक है अब क्या करना है अब इसको जो है आपने क्या करना है same पहले क्या करना है जो from के बाद वाली digit है उसको पहले लिख ले नहीं है और from के पहले वाली digit को उसको बाद में लिख ले नहीं है ठीक है तो from के पहले वाले जो expression से चली इसको लिखते है सबसे पहले क्या है हमारे पास 4 minus ठीक है minus 4ac plus 4bc plus 4c square उसके बाद है हमारे पास अब ये वाले digit लिखनी है minus लगा के bracket लगा के 3a square plus 3ab plus 3ac minus 2ab plus 2b square minus 2bc ठीक है अब क्या करना है हमें bracket solve करना है ठीक है bracket के बाहर वाला था हम ऐसे ही लिख देते हैं 4bc plus 4c square अब bracket खोले के लिए minus a सारे sign को हमने क्या कर देना है change कर देना है तो चलिए change कर देते हैं minus 3a square यहाँ plus था तो minus 3ab यहाँ plus है तो minus 3ac यहाँ minus है तो plus 2ab यहाँ पर plus है तो minus 2b square यहाँ minus है तो plus 2bc clear इतना अब क्या करते हैं like terms को इकठा करते हैं तो 4ac देखो 4ac ac है कहीं पर? check करो ac यह रहा क्या लिखेंगे minus 3ac ठीक है? आगे 4bc 4bc check करो bc है कहीं पर? यह रहा plus 2bc आगे plus 4c square देखो c square है कहीं? नहीं है फिर उसके बाद minus 3a square check करो है कहीं minus 3a square? नहीं है उसके बाद minus 3ab check करो a b है कहीं? यह रहा a b तो क्या लिखेंगे? plus 2ab b उसके बाद यह भी हमारा हो गया यह भी हो गया अब क्या बचा? यह बचा है minus 2b square सारी digits हो गई हमारे like terms से कठे हो गए अब like terms को क्या करेंगे? solve करेंगे तो like terms में यह दोनो minus minus है बड़े digit minus किसलिए minus और minus minus plus 4 or 3 कितना हो गई हमारा? 7 ठीक है? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? देखो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? यह आपका क्या कौन से digit हो गई? सबसे पहले आपने यह देखना है कि यह minus की है और यह भी minus की है तो minus minus आपका क्या हो जाता है? plus ठीक है? four में से 3 को अगर हमने minus किया स्वारी minus minus plus हो न four और three को किया तो हमारा क्या आ गया seven seven a c minus में क्यों क्यों क्योंकि बड़ी dot minus में ठीक है ये plus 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 है तो यहाँ पर भी plus है यहाँ पर four or two कितना हो जाएगा four or two six six b c यहाँ पर plus minus नहीं ये तो अलग-अलग है तो इसको हमने ऐसे ही लिख देना है 4C2-3A2 आगे ये दोनों like terms है minus plus minus 3AB में से 2AB को minus किया कितना आगया आपके पास? AB आगया और किसका आजाएगा? बड़ी digit minus के इसलिए यहाँ पर minus आगे B2 के साथ कोई like term नहीं था तो B2 को हमने ऐसे ही लिख देना है यह हमारा हो गया answer ठीक है? I hope बच्चो यह question आपको अच्छे से समझा गया